जय हिंद, welcome back to Vijaypath education Palampur. आप सभी का एक बार फिर से Vijaypath Education के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में हार्दिक स्वागत है। सो, आज 17 दिसंबर 2023 को आरएमएस का एग्ज़ाम Army Education के द्वारा कंडक्ट करवाया गया। पूरे ऑल इंडिया लेवल के ऊपर आपका एग्ज़ाम रहता है। जीके का सेक्शन हमने ऑलरेडी अपलोड कर दिया है, इसकी आंसर की आपको प्रोवाइड करवा दी गई है। जल्दी से आप हमारे साथ जुड़ जाए। मैथ के सेक्शन की आंसर की को हम डिस्कस करने वाले हैं, तो आ, एक बार आप जुड़ जाइए। पचास क्वेश्चन मैथ के सेक्शन से पूछे जाते हैं, सो जल्दी से आप हमारे साथ जुड़ जाइए। और यहाँ पर हम आंसर की जो है वो मैथ की शेयर करने वाले हैं आपके साथ। तो ये सेट ए हमारे पास रहेगा, सीरीज ए हमारे पास रहने वाली है। जीके का सेक्शन हमने पहले ही डिस्कस कर दिया है आपके साथ। मैथ के सेक्शन को डिस्कस करने जा रहे हैं। देखिए सबसे पहला जो हमारे पास क्वेश्चन है मैथ में जो पूछा गया था, क्वेश्चन नंबर 151 जो था वो मैथ के सेक्शन से पूछा गया था। तो देखिए सबसे बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए जो 200 और 320 को पूरी तरह से विभाजित कर सके, तो वो संख्या कौन सी है? 40 है। ऑप्शन डी इसका सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 152, दो सह अभाज्य संख्याओं का गुणनफल आपको बताना है और गुणनफल आपको दिया है 117, उनका लघुत्तम समावर्तक कितना होगा? तो यानी कि दोनों को गुणा करने पे 117 आता है, तो इसका मतलब दूसरी संख्या एक होगी, तो इसका एलसीएम कितना आएगा? 117 ही आएगा। ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। नेक्स्ट 153 क्वेश्चन आपको सॉल्व करने के लिए दिया था, बोर्ड मास के मेथड से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। ऑप्शन डी इसका सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट घनाभ में कितने फलक होते हैं, कितने फेस होते हैं? क्यूबॉइड में टोटल छह होते हैं। ऑप्शन सी इसका सही आंसर है। नेक्स्ट पांच अंकों की सबसे छोटी संख्या जो 19 से विभाजित होती है, 19 से जो पूरी की पूरी जो है वो कट जाए, वो संख्या आपको बतानी थी। 155 का क्वेश्चन जो है इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी 11013। नेक्स्ट आपको मीडियन निकालना था। मीडियन के लिए आप इसको असेंडिंग डिसेंडिंग ऑर्डर में लिख सकते थे। जो मिडल का नंबर है वही आपका मीडियन है, तो मीडियम मीडियन इसका रहेगा, यानी कि माध्यिका वो रहनी है 14। ऑप्शन ए सही आंसर है। 157 पांच अंकों की सबसे बड़ी संख्या कौन सी है? तो देखिए पांच अंकों की जो सबसे बड़ी संख्या है वो रहेगी हमारे पास फाइव टाइम नाइन, तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। नेक्स्ट 158 आपको 10 लाख के पूर्ववर्ती, पूर्ववर्ती का मतलब होता है एक पीछे और उत्तराधिकारी मतलब एक आगे, तो अंतर बताना था। तो एक जब कोई पीछे गया एक आगे गया तो अंतर हमेशा दो का रहता है। ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। नेक्स्ट 159 तीन अंकों की कुल कितनी संख्याएं हैं? तो तीन अंकों की कुल जो है वो कितनी संख्याएं हैं, 900 संख्याएं हैं टोटल, तो 900 यानी कि ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 160 क्वेश्चन, दो अंकों की सबसे बड़ी और दो अंकों की सबसे छोटी संख्या का अंतर। देखिए 99 सबसे बड़ी और सबसे छोटी दो अंकों का 10, तो माइनस करेंगे 89, ऑप्शन बी सही आंसर है। तीन क्रमागत पूर्णांकों का योग कितना है, 51 है, तो बीच में आने वाली संख्या आपको बतानी थी, तो 16, 17, 18 तीन संख्याएं हो सकती हैं जिनको ऐड करने पे इक्यावन बनता है, तो मिडल नंबर 17 बनेगा, ऑप्शन डी सही आंसर है। नेक्स्ट एरिया से क्वेश्चन पूछा गया था, 700 मीटर एरिया दिया गया था वर्ग मीटर, और 25 मीटर जो थी वो इसकी चौड़ाई दी गई थी, तो आपको 700 को 25 से भाग करना था, तो 28 जो था वो इसकी लेंथ आ जानी थी, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर रहना था। नेक्स्ट फिर से बोर्ड मास से आपको सॉल्व करना था 163 क्वेश्चन, इसका सही आंसर रहना था 37.02, ऑप्शन डी बिल्कुल राइट आंसर था। वन फिफ्टी, वन सिक्सटी फोर्थ क्वेश्चन था, दो संख्याओं का योग दिया था और उनमें से एक संख्या दी थी, दूसरी आपको निकालनी थी, तो आप माइनस कर सकते थे। इसका राइट आंसर था ten, ten ten, option A is the right answer. 165 गुणनफल आपको ज्ञात करना था, दोनों संख्याओं को आपको गुणा करना था, सिंपल मल्टीप्लाई करना था। 165 का क्वेश्चन राइट आंसर था 104.16, तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर था। नेक्स्ट पाँच आठ सात पाँच दो जीरो छः और एक के साथ आठ अंकों की जो सबसे बड़ी संख्या जो बननी थी वो आपको बतानी थी, आठ अंकों की। तो देखिए सबसे पहले जो आएगा वो आएगा आठ, फिर आएगा सात, ठीक है। तो आठ जो था वो सिर्फ एक ही बार था, ठीक है। तो सबसे पहले आठ आना था, फिर उसके बाद सात आना था, उसके बाद छः, फिर उसके बाद पाँच, पाँच, दो, एक और जीरो, तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर था। नेक्स्ट सबसे छोटी मिश्रित संख्या कंपोजिट नंबर जो है वो होता है फोर, तो ऑप्शन नंबर ए सही आंसर था। फिर से आपको एक सिंपल सा कैलकुलेशन दी गई थी, ये देखिए किसी बच्चे ने यहाँ पे सॉल्व किया भी था। तो ये चौबीस आपका कहाँ जाना था, ऊपर जाना था, चार से चौबीस कटना था, छः और छः तिया अठारह, यानी कि ऑप्शन डी इसका सही आंसर था। नेक्स्ट 169 क्वेश्चन जो है बिल्कुल इजी लेवल का, बारह दिन में व्यायाम करता है और ईशान हर आठ दिन में, तो किस दिन जो है वो अगर आज व्यायाम किया तो फिर से एक साथ कब करेंगे। एक साथ का मतलब होता है एलसीएम, एलसीएम जो है वो हर बार क्या होता है, रिपीट करता है नंबर्स को। तो आठ और बारह का एलसीएम कितना आना था, चौबीस, तो चौबीसवें दिन जो थे आ, हो सकता है कि आ, हाँ मतलब नेक्स्ट एक्सरसाइज जो है वो सेम आएगी, तो ऑप्शन ए सही आंसर था। नेक्स्ट ये बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन था, बारह पंजे साठ, तो साठ को किससे गुणा करूं कि 60 बने, तो एक से, ऑप्शन नंबर ए सही आंसर है। नेक्स्ट ये आपका रेशो प्रपोर्शन से क्वेश्चन दिया गया था। नेक्स्ट औसत की आयु का क्वेश्चन था, 10 12 14 वर्ष दी गई है और औसत बतानी है, तो 10 12 14 को ऐड कर लीजिए, कितना आएगा 36, तीन बंदे हैं, तीन से भाग किया 12, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है। 172, देखिए मैं एक अभाज्य संख्या हूँ, यदि आप मुझमें से एक घटाते हैं तो मैं 9 से कट हो जाऊंगा। तो देखिए अगर 29 से मैं एक कम करता हूं तो कितना आता है 28, और 28 9 से नहीं कटता, लेकिन 19 में से जब एक कम किया जाए तो 18 जो कि 9 से कट जाता है, इसलिए ऑप्शन बी राइट आंसर है। नेक्स्ट एबीसी का मान आपको ज्ञात करना था, तो रॉन्ग क्वेश्चन आपके पास दिया गया था, 18 10 और 6 सबको गुणा करना था आपको, 18 10 और 6 को क्या करना था, गुणा करना था आपने, तो ये आपका राइट आंसर यहाँ पे नहीं बन रहा है। 1080 इसका राइट आंसर रहना है 173 क्वेश्चन का, हाँ 1080, लेकिन ये ऑप्शन में नहीं दिया गया था तो इसका एक मार्क्स जो है वो एक्स्ट्रा आपको मिल जाएगा, 1080 मल्टीप्लाई करके आएगा, ये क्वेश्चन आपका गलत है। नेक्स्ट 174 इसका राइट आंसर था ऑप्शन नंबर सी सोलह। नेक्स्ट 175 क्वेश्चन था, एक लड़का 80 में से 25 अंक प्राप्त करता है और 15 अंकों से फेल हो जाता है। तो देखिए उसने 25 अंक प्राप्त किए, अगर 15 उसको और मिल जाते तो कितने हो जाते 40, यानी कि वो पास हो जाता। तो 40 किस किस में से चाहिए, 80 में से चाहिए, गुणा आप 100 से कर दीजिए, 40 का ये 2, 2 से 50, यानी कि उसको पास होने के लिए 50% नंबर चाहिए, तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन है 176, क्रम को पूरा करना था। नंबर सीरीज की एक क्वेश्चन आपको रीजनिंग की फॉर्म में भी पूछा जाता है। ये क्यूब दिए गए थे, एक का क्यूब, दो का, फिर तीन का, फिर चार का, नेक्स्ट आना था पांच का, पांच को तीन बार गुणा करेंगे 125, ऑप्शन डी राइट आंसर था। नेक्स्ट वर्गाकार पार्क का क्षेत्रफल आपको निकालना है जिसका परिमाप दिया गया था। परिमाप का मतलब होता है फोर इंटू साइड, वो दी थी 640, तो साइड कितनी आ जानी थी आपके पास 160 आ जानी थी, तो 160 गुणा 160 आपको करना था। तो 177 का जो राइट आंसर था 25600, option number B is the right answer. 178 दो संख्याओं का गुणनफल दिया था, एक संख्या दी थी दूसरी बतानी थी, तो 10800 को आप क्या कर दो 90 से भाग कर दो, आपके पास इजीली दूसरी संख्या निकल आनी थी और इसका राइट आंसर क्या था ऑप्शन नंबर डी 120 कट करके आना था। नेक्स्ट बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन था, प्लस माइनस का सिंप्लीफाई करना था आपको, तो जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो 8.5 राइट आंसर था, option number B right answer. 180 का चतुर्भुज के सभी कोणों का योग कितना होता है, तो देखिए बंद आकृति है चतुर्भुज हमारी इस तरीके से बनती है, तो 360 डिग्री इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए। 181 फिर से इजी क्वेश्चन था, ब्रैकेट्स आपको ओपन करनी थी, माइनस टू जो है वो इसका आंसर रहना था ऑप्शन नंबर ए।
182 आपको एचसीएफ पूछा है, एचसीएफ होता है ऐसा नंबर जो सभी को काट सके, तो 10 से जो है वो 96 नहीं कटेगा, 6 से आपका 10 नहीं कटेगा, और बचे कितने, 1 और 2, तो 1 और 2 में से आपका राइट आंसर था ऑप्शन नंबर ए यानी कि 2। 183 दोनों का योग करना था, दोनों को योग किस तरीके से करना है, क्योंकि एक संख्या माइनस में दी गई है, प्लस माइनस माइनस, तो इसका मतलब 36 में से 29 के तो 7, लेकिन सिंबल हमेशा बड़ी रकम का लगता है, इसलिए ऑप्शन सी इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट फिर से आपको डिविजिबल करना था, सिंपल सा क्वेश्चन था ये, <clears throat> तो साथ में ही ओपन करते हैं इसको, भाग 4 और भाग 4, 16 से 16, तो राइट आंसर कितना था, ऑप्शन नंबर ए। <coughs> हाँ, हाँ सॉरी, ऑप्शन नंबर डी जो है वो इसका राइट आंसर था, यानी कि वन, वन एटी फोर। हाँ नेक्स्ट 185, तो एक परीक्षा में 60 में से 39 नंबर लिए, ठीक है जी, 39 नंबर लिए 60 में से, परसेंटेज निकालनी है, गुणा 100 कीजिए, 0 से 0 कट गया, 6 से आ, नहीं 39 को आप 10 से गुणा कर दीजिए, कितना आएगा, छः, तीन सौ नब्बे, तीन सौ नब्बे, अब 6 से डिवाइड कर दीजिए, 65, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है 65। नेक्स्ट क्वेश्चन था, सिंपल मल्टीप्लाई करना था आपको 7 से, तो इसका जो राइट आंसर आपके पास रहना है 471.765, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर था। ये आप चेक कर सकते हैं अपने क्वेश्चन आंसर्स को। 187 का आप देखिए यहाँ पे तीन क्रमागत विषम संख्याओं का योग आपको बोला है जिससे वो विभाजित होता है, तो राइट आंसर था ऑप्शन नंबर ए यानी कि 3। वह संख्या आपको ज्ञात करनी थी 75% है किसका, 15, तो यानी कि आपको क्या करना है, पंद्रह बटा पिछहत्तर करना है, गुणा 100 करना है, ठीक है। 15 से कट जाएगा 5 बार, 5 से 100 कटेगा कितनी बार, 25 बार, तो राइट आंसर था ऑप्शन नंबर बी 25। वह छोटी से छोटी संख्या आपको बतानी है जो 24 से भाग देने पर शेषफल 8 बचता है, तो वो थी आपके पास 80, option number C right answer है। नेक्स्ट क्वेश्चन 190, देखिए 0 से भाग करना है, 0 से किसी भी नंबर को भाग कीजिए हमेशा 0 ही आएगा, तो option number B right answer है। ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं थी। 4 अंकों की सबसे छोटी संख्या जो 7 से कटती है, तो इसका राइट आंसर था वन नाइन्टी वन, वन नाइन्टी वन का हाँ राइट आंसर है 1001, ऑप्शन नंबर बी सही है। 192, चार संख्याओं का औसत दिया था, चार अन्य संख्याओं का औसत आपको 20 दिया, 8 संख्याओं का औसत आपको निकालना था। तो आप यहाँ पे क्या कीजिए, चार संख्याओं का दिया है, चार गुणा सोलह आ जाएगा, चार अन्य संख्याओं का भी दिया है तो कितना आ जाएगा 20, सोलह चौके चौंसठ और 20 को 4 से करेंगे तो 80, चार छः छः बारह और तेरह चौदह, आठ से भाग कर दीजिए 18 इसका आंसर बनना है, 18 ऑप्शन में नहीं है तो ये क्वेश्चन आपका गलत है। 18 इसका राइट आंसर रहना है, ये क्वेश्चन आपका गलत है। नेक्स्ट 193 क्वेश्चन, 12 16 का एचसीएफ बताना है, 12 16 का एचसीएफ होता है 4, ऑप्शन नंबर बी सही है। नेक्स्ट रमेश ने 1350 सेबों को 5 बैगों में भरा है, तो डिवाइड बाय 5 आप कर दीजिए, राइट आंसर था 270, 270 इसका बिल्कुल सही आंसर जो है वो रहना है। 194 का ऑप्शन नंबर बी, हाँ राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 195, दो संख्याओं का लघुत्तम समावर्तक उनके एचसीएफ का 28 गुना है, तो आपको वो संख्या बतानी थी, इसका राइट आंसर है 420, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट 58 और 68 के बीच सभी अभाज्य संख्याओं का आपको सम बताना है, तो कौन-कौन सी संख्याएं रहती हैं, एक 59 है, एक 61 है, एक 67 है, सभी को ऐड करेंगे तो इसका राइट आंसर जो था वो 187 बनेगा, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट 197, 10 आदमी एक काम को 4 दिन में करते हैं, ठीक है, 10 आदमी 4 दिन में करते हैं, तो 5 का आपको बताना था, डिवाइड बाय 5 कर देंगे। एमडीएच फॉर्मूला आप यूज कर सकते हैं, 4 को 2 से गुणा किया 8, ऑप्शन नंबर ए 8 इसका राइट आंसर था। नेक्स्ट 198, 36 लड़के 49 दिनों में काम करते हैं, ठीक है जी, 49 दिनों में काम करते हैं, कितने, 36 लड़के, आपको काम करवाना है 21 दिनों में, 7 से काट दिया 3 बार, 7 से काटा 7 बार, 3 से 36 कटा 12 और 12 सत्ते कितने, 84। अब 84 टोटल आ गए लड़के, 84 लड़के आपको चाहिए, लेकिन 36 तो आपने पहले ही लगाए हैं, तो एक्स्ट्रा आपको कितने लगाने पड़ेंगे, 84 में से आप 36 को माइनस कर लीजिए, 48 आपको और चाहिए, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर था। नेक्स्ट 199 क्वेश्चन, 3 अंकों की छोटी संख्या जिसको पलटने पर कोई परिवर्तन ना होता हो, तो वो है 101। आप इसको किसी भी ऑर्डर में लिखें, फॉरवर्ड में लिखें, रिवर्स में लिखें, ये आपकी सेम रहेगी। 101 ऑप्शन नंबर डी सही आंसर है। 8 का घातांक है, एक्सपोनेंट ऑफ 8, 8 का घातांक है, तो देखिए हाँ इसका आंसर आपको बताना है क्या इसका राइट आंसर है। तो देखिए 8 जो है वो किसका घातांक है, तो देखिए 2 को जब मैं 3 बार करूंगा तब 8 आएगा, इसलिए none of these option number D इसका राइट आंसर था। तो हमने मैथ के सेक्शन के जो है वो लगभग पूरे क्वेश्चन 50 क्वेश्चन पूछे जाते थे वो कवर कर लीजिए, जिसमें से 2 क्वेश्चन आपके गलत थे, बाकी डिपेंड करता है इसकी ऑफिशियल आंसर की के ऊपर। अभी तक मैंने आपको रीजनिंग का टॉपिक जो है आपका बचा है वो मैं आपको जल्दी ही आपको यूट्यूब के ऊपर जो है उसकी क्लास लेके आऊँगा। जीके का सेक्शन ऑलरेडी अपलोडेड है, मैथ का सेक्शन आपको प्रोवाइड करवा दिया गया Vijaypath Education के द्वारा। जल्दी से अपनी आंसर की को चेक करें और कमेंट करें कि कितने आपके सही आंसर जो है वो बन रहे हैं। एक बार वीडियो को शेयर आप ज़रूर कर दीजिए अपने दोस्तों में और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब आप कीजिए। जल्दी ही मैं नेक्स्ट क्लास के साथ आपसे मिलूंगा, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।